एक छोटे से गाँव में रहने वाला एक नन्हा सा लड़का था। उसका नाम राहुल था। राहुल बहुत जिज्ञासु और आवेगशील बच्चा था। उसकी रुचि थी जंगली जानवरों में, पेड़ पौधों में और भूतपूर्व किस्सों में। वह रोजाना अपनी दादी को सुनाता था जादुई कहानियाँ। एक दिन गाँव में एक बड़ा हवाई तूफान आने की भविष्यवाणी हुई। सभी लोग घरों में बंद हो गए और बच्चे घबराए हुए थे। राहुल भी डरा हुआ था, लेकिन उसमें कुछ अलग था। उसके मन में एक ताकत थी, एक जज्बा था। तूफान आने के दिन राहुल ने एक पुरानी जादुई पुस्तक ढूंढी जिसमें तूफान को रोकने का एक जादुई मंत्र था। वह पुस्तक कहती थी कि यदि कोई सच्चे दिल से इस मंत्र का उपयोग करे तो तूफान को रोकने में सफलता मिलेगी। राहुल ने मंत्र को पढ़ा और ध्यान से समझा। उसने सोचा कि यदि वह इसे सबके सामने पढ़ेगा तो सभी उस पर हंसी उड़ाएंगे। इसलिए वह अपने दोस्तों के सामने नहीं पढ़ा, बल्कि एक गुप्त स्थान पर गया और तन्हा में वह मंत्र पढ़ने लगा। मंत्र पढ़ते ही राहुल की आंखें चमक उठीं। उसके दिल में एक अजीब सी शक्ति फैल गई। रुकमी सी हवाएं उसके चारों ओर उड़ रही थीं। राहुल ने मंत्र की शक्ति से अपनी ऊर्जा को हवाओं में भेज दिया। अचानक एक चमत्कार हुआ। उसके शब्दों की शक्ति से हवाएं शांत हो गईं और तूफान अचानक दुर्गम हो गया। लोग देखकर हैरान थे कि इतने बड़े तूफान को राहुल ने कैसे रोक दिया। बड़ी खुशी के साथ लोग राहुल की ओर आए और उसे धन्यवाद दिया। राहुल के दोस्त भी उसे गले लगाए और उसे बधाई देने लगे। वे सभी उसे नन्हे से लड़के के दिल में छुपी जादुई ताकत की प्रशंसा कर रहे थे। राहुल ने खुशी से भरी आंखों से कहा, जिंदगी एक जादुई किताब की तरह है जिसमें छिपी हर कठिनाई का। राहुल ने खुशी से भरी आंखों से कहा, जिंदगी एक जादुई किताब की तरह है जिसमें छिपी हर कठिनाई का समाधान है। हमें सिर्फ अपने दिल की सुननी चाहिए और अपने आप में छिपी ताकत को खोजना चाहिए।